हाय फ्रेंड्स, तीन सेक्टर्स हेल्थ, वेल्थ और रिलेशनशिप, ये तीन ऐसे सेक्टर हैं जिसमें काम करने वाली दोस्तों कंपनीज हमेशा एक कंसिस्टेंट ग्रोथ पाथ पे चलती रहती है। और हेल्थ सेक्टर की जब बात करते हैं तो सबसे पहला नाम आता है फार्मा सेक्टर का। तो फार्मा सेक्टर में कौन सी कंपनी ऐसी है जो मल्टीबैगर है, कौन सी ऐसी है जो कि विनर बनने वाली है आने दिनों वाले दिनों में, और हर कंपनी आपस में दूसरी कंपनी के मुकाबले में कहां टिकती है, इन सब का एनालिसिस करेंगे इसी वीडियो में। और फार्मा सेक्टर का बिल्कुल clean, transparent and in depth analysis आपको देखना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है। हाय दोस्तों, मैं सागर शर्मा sagarnomics पे आपका स्वागत करता हूं और फार्मा सेक्टर के चार बड़ी बड़ी कंपनीज का एनालिसिस कंपैरिजन शुरू करते हैं अब। So let's begin sagarnomics. So तो जैसा कि वीडियो को शुरू करने से पहले मैं हमेशा कहता हूं, अभी भी कह रहा हूं, वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में भूल जाएंगे, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं चार फार्मा कंपनीज जो कि लीडर्स है अपनी इंडस्ट्री में, उनमें से कौन है बेहतर, कौन है कमजोर, कौन है हीरो, कौन है जीरो। Let's begin. आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं दोस्तों Sun Pharma, the mother of all the pharma stocks, साथ में Cipla limited, Zydus and Mankind pharma. अब आपको तो पता ही है ना मैनकाइंड फार्मा क्या बनाती है, एवरीबॉडी नोज that. चलिए तो यहां पर हम सबसे पहले कंपनीज के बात करें तो मार्केट कैप वाइज दोस्तों कंपनीज नंबर वन पे कौन सी है, वो है सन फार्मा। तीन लाख सत्तावन हजार करोड़ की मार्केट कैप, बहुत बड़ी मार्केट कैप है। तो कंपनी नंबर वन साइज में है सन फार्मा, और साथ में सेकंड नंबर पे है दोस्तों जाइडस और सिप्ला, ये लगभग बराबर सी है, थोड़ी सी सिप्ला बड़ी है बट ज्यादा अंतर नहीं है। और मैनकाइंड क्योंकि नई कंपनी है तो करीब 83,000 करोड़ की मार्केट कैप के साथ में ये फोर्थ नंबर पे है, बट इसकी राइजिंग स्पीड बड़ी तेज है। प्राइस की बात करें तो वही 1000 से 2000 रुपए की प्राइस सबकी है लगभग बीच में। और अगर हम बात करें स्टॉक के प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, तो यहां आप देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा जो पीई रेशियो है वह मैनकाइंड फार्मा का, यानी दोस्तों ये आपको थोड़ी सी प्रीमियम प्राइस पर मिल रही है। और वजह तो पता है ही आपको, क्योंकि इसके जो प्रोडक्ट्स है उसकी डिमांड हमेशा बनी रहती है, आप जाके सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें हम दोस्तों तो डिविडेंड यील्ड के मामले में जाइडस जो है वो आपको दे रही है 0.5, सिप्ला 0.58 दे रही है, और डिविडेंड में आपको सबसे ज्यादा डिविडेंड दे रही है सन फार्मा, यानी 0.8। पर क्या डिविडेंड एक अकेला एक ऐसा क्राइटेरिया है जो आपको आ, किसी भी कंपनी को सेलेक्ट करने में देखना चाहिए? तो आंसर है दोस्तों बिल्कुल नहीं। डिविडेंड के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है, क्योंकि अकेले डिविडेंड को देखने से आप गलत डिसीजन पे भी जा सकते हैं, जैसा कि वेदांता के केस में हुआ, जो 357% डिविडेंड दे रही थी, लेकिन उसके लिए शेयर बाजार से महंगे दाम में हाई इंटरेस्ट रेट पे लोन ले रही थी। सो आप समझ सकते हैं ऐसा भी होता है मार्केट में। So but dividend is an important criteria, आपको जरूर देखना चाहिए, बट और सारी चीजें भी देखनी जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहां नजर डालते हैं दोस्तों रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और खास तौर पर रिटर्न ऑन इक्विटी। इसमें दोस्तों सबसे ज्यादा जो रिटर्न ऑन इक्विटी दिया है वो दिया है आपको किसने, मैनकाइंड फार्मा ने, ये टॉपर है। सेकंड नंबर पे जाइडस है और बाकी सबसे कम अगर रिटर्न ऑन इक्विटी दिया है तो सन फार्मा ने दिया है। ये वाकई में एक ताजुब की बात है, बट हाँ सच्चाई यही है। और इस हिसाब से आपको करीब करीब ये मान के चलिए मैनकाइंड फार्मा तेजी से बढ़ती हुई फ्यूचरिस्टिक कंपनी के तौर पे देखी जा सकती है। सेल्स की ग्रोथ की बात करें तो देखिए ये सारी तीनों कंपनीज 9-10 पे ग्रो कर रही है और मैनकाइंड फार्मा 19 पे ग्रो कर रही है। आप समझ रहे हैं, ग्रोथ फास्टेस्ट है इसकी। साथ में प्रॉफिट ग्रोथ के मामले में भी ये नंबर वन पे है। So Mankind Pharma is now emerging as one of the most powerful companies in the pharma sector. Let's continue, आगे देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग तो लगभग सब में ठीक ठाक है, सिप्ला में थोड़ी सी कम है तो वो एक थोड़ा सा वजह है, बाकी सब में ठीक है। प्लेजिंग परसेंटेज की कोई टेंशन किसी भी कंपनी में नहीं है, क्योंकि ज़रा सा सबका ये जीरो परसेंट के आसपास है। दो परसेंट सन फार्मा का है, which is absolutely normal, no problem. PEG ratio के हिसाब से बात करें दोस्तों तो जो पैग लगाया है सबसे बड़ा वो पटियाला पैग लगाया है किसने, जाइडस ने। और सेकंड नंबर पे कौन रही है दोस्तों, वो है मैनकाइंड फार्मा। तो ये अभी भी इतनी महंगी नहीं है पैग रेशियो के हिसाब से देखें। अच्छा, ये पैग रेशियो होता क्या है और पैग रेशियो किस तरह से काम करता है, पी रेशियो से क्यों डिफरेंट है, आपको एक स्टॉक में दोनों में से कौन से रेशियो को देख के क्या समझना चाहिए, किस जगह ध्यान देना चाहिए, क्या एनालाइज करना चाहिए, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं ना दोस्तों तो आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर है, और वो ये है कि आपके लिए एक गिफ्ट है मेरी तरफ से, एक उपहार। और वो क्या है, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे रखा है, उस लिंक पे 30 मिनट्स में स्टॉक को एनालाइज कैसे करें उसका एक छोटा सा वीडियो कोर्स मैंने बनाया है, जो आपके लिए, आप सब मित्रों के लिए मेरी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप अभी लिंक पे क्लिक करिए और सैकड़ों हजारों उन दोस्तों से जुड़िए जो कि इसी कोर्स को करके और उन उनमें शामिल हो जाइए जो कि स्टॉक एनालिसिस को करना सीख चुके हैं। तो FREE COURSE है, आपको तुरंत कर लेने में कोई बुराई नहीं है, जरूर करिएगा। मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा ताकि स्टॉक मार्केट में आपको कोई मिसगाइड नहीं कर पाए आसानी से। साथ में दोस्तों इसके अलावा आने वाले दिनों में उसमें आप एक कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएंगे, sagarnomics कम्युनिटी पे, ताकि आने वाले दिनों में बहुत से आपके क्वेश्चन है वो लाइव सेशंस के थ्रू भी हम लोग आंसर करेंगे। कुछ चिट चैट होगी, कुछ दोस्ती होगी, कुछ बातें होगी, कुछ आपस में और भी बहुत सारी चीज़ें, नॉलेज शेयरिंग होगी, तो वो सब आपको मिलेगा, इसलिए आपको ये ज़रूर करना चाहिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। भाई मैं तो दोस्त हूँ ना, आपके लिए कुछ कर सकूं यही मेरे सौभाग्य है, तो ज़रूर आपका इसमें आपको लिंक पे क्लिक करके डिस्क्रिप्शन में और ज़रूर उसको ज्वाइन करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ दोस्तों देखिए ग्राम नंबर, ग्राम नंबर के हिसाब से देखिए तो 400-500 रुपए के आसपास करीब करीब सबका ग्राम नंबर है। 600 का ग्राम नंबर सिप्ला ये 600 के आसपास है। जो पित्रोस्की स्कोर है हाईएस्ट किसका है दोस्तों? हाईएस्ट है Mankind Pharma. Wow, 9 out of 9, 100% marks मिले दोस्तों इसको। तो this is absolutely really wonderful company. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने बोला और तुरंत जाके खरीद लो, नहीं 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 दोस्तों। देखिए कहते हैं ना, मेहनत तो करनी ही पड़ती है, चाहे आप बिजनेस करें, चाहे जॉब करें, चाहे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें, आप मेहनत करिए, वीडियोस, मेरा पूरा वीडियो देखिए, उसके बेसिस पे खुद थोड़ा जाके सर्च करिए, कंपनीज के बारे में मालूम करिए, अपना एनालिसिस करिए। धीरे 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 ना कुछ मही, कुछ हफ्तों में, महीनों में आपको इतनी इंसाइट डेवलप हो जाएगी कि आप अपने डिसीजन खुद लेना सीख पाएंगे, ना कि किसी के कहने से ले, ले पाएंगे। ठीक है, सो इसलिए आपको अपनी नॉलेज ज़रूर बढ़ानी है और उससे आप ये सारी बारीकियां समझ जाएंगे। तो फुल मार्क्स किसको मिले हैं इसमें, पित्रोस्की स्कोर में आपको मैनकाइंड फार्मा को। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं <clears throat> प्राइस टू करंट रेशियो वगैरह है तो नॉर्मल है, कुछ खास नहीं है। हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे चलते हैं, वो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। तो देखिए क्योंकि ये सारी कंपनीज एक ही इंडस्ट्री में है और ये सारे एक ही तरह से चलती हैं, मतलब सबका ना इंडिया में भी बिजनेस है, सबका यूएस में भी बिजनेस है, लगभग ये मान के चलिए सबके मार्जिन्स लगभग एक से है, क्योंकि रॉ मटेरियल भी लगभग एक सा ही होता है। सो यहाँ पर आपको ज़्यादा फर्क नहीं दिखेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में सन फार्मा 24%, 26%, 25% लगभग ट्वेंटीज़ में है। सिप्ला देखें तो वो भी ट्वेंटीज़ में है, 25, 26। जाइडस देखें तो वो भी ट्वेंटीज़ में है, 25, 26। और अगर मैनकाइंड देखें तो भी 25, 26। तो दोस्तों मार्जिन में तो कोई भी विनर नहीं है, <laughs> सारे बराबर हैं। अब जरा आगे कुछ और नंबर्स पे नजर डालें, नेट प्रॉफिट पे देखते हैं। तो नेट प्रॉफिट में अगर आप देखो तो यहाँ ना हमको क्या देखना होता है, हमको प्रॉफिट के साथ ये देखना होता है कि किसी ने लॉस तो नहीं दिया है और प्रॉफिट की ग्रोथ कैसी है। तो देखिए यहाँ ना सन फार्मा तो ग्रो कर ही रही है लगातार, तो मतलब करीब 842 से ये 2659 पे पहुंची है, करीब करीब ढाई गुना तीन गुना के आसपास, तीन गुना मान लीजिए आप इसको।
सिप्ला जो है 400 से 932, यानी ये सिर्फ दो गुना के आसपास ही पहुंची है। अगर बात करें जाइडस की तो ये 700 से 1200, यानी ये तो डबल भी नहीं हुई है जाइडस तो। सो तीनों में सबसे अच्छी ग्रोथ किसकी है? सन फार्मा की। लेकिन अगर बात करें हम लोग मैनकाइंड फार्मा की, तो दोस्तों ये ना अब लिस्ट इनसे इतना लेट लिस्ट हुई है, ठीक है। कब लिस्ट हुई है जी, कब से डेटा है हमारे पास में, बता देता हूँ, मार्च 22 से। मार्च 22 से ये जो डेटा है, यानी इसके बाद में 200 से सीधा चार सौ चौवन, यानी कितने टाइम में, विद इन लगभग टू इयर्स। तो यहां पर सबसे फास्टेस्ट ग्रोथ किसकी है? मैनकाइंड फार्मा की। सो, दोस्तों ये ओवरऑल है। बाकी देखिए एक आध चीजें और देख लेते हैं कि इनमें कॉस्ट किसकी लग रही है, मतलब खर्चा किधर हो रहा है कंपनी का। आपको पता होना चाहिए कंपनी में पैसा किधर से आ रहा है, पैसा किधर जा रहा है। तो इधर खर्चा किधर हो रहा है, यहाँ पर देखें तो मटेरियल में सन फार्मा 20-22% खर्च कर रही है, 20-25%। सिप्ला महंगा माल खरीदती है तो वो 35-36 कर रही है, और जाइडस भी 35-36% पे खरीद रही है, और मैनकाइंड फार्मा तो प्रोडक्ट ही डिफरेंट बनाती है तो उनकी भी कॉस्टिंग 36 है। अब यहाँ ना एक आपको इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताता हूँ, इनका जो मार्जिन, ये जो इन तीनों कंपनीज के मुकाबले में ये 22-24% पे कैसे खरीद पा रही होगी, मतलब इनकी मटेरियल कॉस्ट इतनी कम क्यों है, तो उसकी कई वजह हो सकती है, लेकिन उनमें से एक वजह ये भी है दोस्तों, क्योंकि कंपनी साढ़े तीन लाख करोड़ की मार्केट कैप लेके बैठी है, यानी तीनों कंपनीज जो हैं उन सबको जब जोड़ दे मार्केट कैप को तो शायद सिप्ला की मार्केट कैप के आसपास पहुंचेंगी। तो इस वजह से जब ये बड़ी कंपनी है तो ये बड़ा माल खरीदती है, जब ये बड़ा माल खरीदती है, बल्क में खरीदती है, तो ये जो मटेरियल खरीदती है उसमें नेगोशिएट अच्छे से कर लेती है। नेगोशिएट अच्छा करने से इनको प्राइस अच्छी मिल जाती है। तो अगर मान लीजिए कोई केमिकल इनको खरीदना है और वो बाकी तीनों कंपनीज को हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहा है, तो वही केमिकल सन फार्मा को हो सकता है सेवेंटी रुपीज़ में मिल जाए, और इस वजह से इनका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ जाता है, यानी इनकी मटेरियल कॉस्ट कम हो जाती है। तो अब लॉजिक तो आपको समझ में आ ही गया होगा। तो ये दोस्तों ओवरऑल जो है आप देखिए फार्मा सेक्टर का कंपैरिजन है। अब बाकी और नंबर्स में कुछ खास है नहीं, बैलेंस शीट वगैरह तो सबकी क्लीन ही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। रेशियोज में आप देखें तो यहाँ ना आपको एक चीज पे नजर जरूर डालनी चाहिए और वो है डेटर्स डेज पे। डेटर्स डेज दोस्तों वो होता है कि कितने दिनों में इनके पास में पैसा आता है, चाहे वो यूएस से हो चाहे कहीं से भी जहां से भी आता है, तो इनका पैसा कितने दिनों में रिकवर हो रहा है। तो आप ये देखिए कि ये 79 डेज, 85 डेज, इनका भी लगभग 70-80, इनका भी 80-80, लेकिन सबसे जल्दी पैसा किसका रिकवर हो रहा है? मैनकाइंड फार्मा का। आप देख रहे हो 24 दिन डेज में, यानी कि ये जो पैसा बिजनेस में लगाते हैं तो मान के चलिए इनका जो उधारी का पैसा है ना वो सिर्फ 20-22 दिन में इनके पास में आ जाता है। यानी एक बड़े कस्टमर को आज इन्होंने माल दिया और 20 दिन के अंदर उसका पैसा आ गया। लेकिन वहीं पे बाकी तीनों कंपनीज में पैसा कितने दिन में आ रहा है? 70 डेज बाद में, 80 डेज बाद में। तो यहाँ पर जल्दी पैसा आने से ये कंपनी बिजनेस में दोबारा पैसा उस पैसा लगा सकती है और अपनी ग्रोथ को बढ़ा सकती है। तो अगर आप देख सकते हैं तो चारों कंपनीज का कंपैरिजन मैंने आपके सामने रख दिया है और मैं साफ तौर पे यकीन करता हूं कि आप साफ समझ गए होंगे कि कौन सी कंपनी प्रोफेशनली ग्रोथ पाथ पर है और कौन सी आने वाले समय की लीडर बनने के पूरे पूरे चांस उम्मीद रखती है। सो दोस्तों, कैसा लगा ये कंपैरिजन? आ, कम टाइम में मैं बस कुछ चीज़ें कवर कर पाया हूं, लेकिन कोशिश की है मैंने कि आपको मैक्सिमम चीज़ें बता सकूं और आपका टाइम भी बचा सकूं। कितना सफल हुआ हूं ये तो आप ही बताओगे <laughs> लेकिन हाँ, आपका जो कमेंट्स है वो मैं ज़रूर पढ़ता हूं। अनफॉर्चुनेटली दोस्तों समय की कमी के कारण सबका आंसर नहीं कर पाता हूं, उसके लिए बहुत बहुत माफ़ी, लेकिन कोशिश करता हूं जब पढ़ता सबके कमेंट हूं, लेकिन ये पक्का मैं आपको कहता हूँ। सो दोस्तों, आने वाले दिनों में किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए जरूर बताइए मुझे, मैं जरूर उस पर वीडियो बनाऊंगा। और हाँ, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई साहब क्या कर रहे हैं, वीडियो लाइक करिए ना और इसको शेयर करिए, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक सब पे शेयर करिए। सैकड़ों दोस्त होंगे जो अच्छी इंफॉर्मेशन की प्रतीक्षा कर रहे होंगे और आप एक देवदूत की तरह उनको अच्छी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, उनको लॉस से बचा सकते हैं। हृदय से आपको वो हमेशा धन्यवाद कहेंगे। तो शेयर करिए अगर आप केयर करते हैं तो, और वीडियो को लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करने के लिए, इतना प्यार सम्मान देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद।